चुके हैं, आप एकदम सही मीटिंग को ज्वाइन कर चुके हैं। आज हम आपको बताएंगे सर जिंदगी के अंदर अपने दम पे बड़ी कामयाबी कैसे आ सकती है। Thank you so much sir. So हम आपको बताना चाहेंगे दोस्त, RCM BUSINESS से पहले ढाई हजार रुपए महीने की नौकरी करता था। आज से तकरीबन 10 साल पहले 10 जनवरी 2013, जी हाँ साथियों, जैसे अभी 2023 चल रहा है सर, 10 जनवरी 2013 को ये RCM BUSINESS मेरी जिंदगी के अंदर आता है। इस बिजनेस को ज्वाइन करने के बाद में इस बिजनेस से जो पहली इनकम जो मेरे परिवार में आती है, जो हर किसी साथी को सैकड़ों सैकड़ों रुपए के माध्यम से आती है सर, 933 रुपए इस बिजनेस के माध्यम से पहली इनकम आती है। जिंदगी में पहली बार ऐसा पता लगा कि राशन लेने से भी पैसा आता है। हेलो, पहली बार पता लगा सर राशन लेने से पैसा आता है। 900 रुपए से इनकम की शुरुआत होती है। उसके बाद इस बिजनेस को करना शुरू किया, कभी गिरे कभी उठे, कभी गिरे कभी उठे। बहुत सारे लोगों ने मजाक उड़ाई, बहुत सारे लोगों ने ताने मारे। थोड़ा सा कोच साथियों को कहना चाहूंगा सर, जिनका हैंड राइज हो रहा है उनका लोअर कर दीजिए सर, ताकि मेरे को पीपीटी चलाने में दिक्कत नहीं आए। तो साथियों बताना चाहेंगे, कभी गिरे कभी उठे, लेकिन लगातार इस बिजनेस को लेकर के आगे बढ़ते रहे सर। कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा, कभी हार नहीं मानी, लगातार इस बिजनेस को लेकर आगे बढ़ते रहे। इसका नतीजा ये निकला, जहां पे 933 रुपए से इनकम की शुरुआत होती है, प्रेजेंट टाइम में मेरी जो एवरेज इनकम रहती है सर, मंथली इनकम, वो 1.5 लाख रुपए से लेके 2.5 लाख रुपए महीने के बीच में रहती है। जिंदगी में कभी इस 2,500 की नौकरी करने वाले ने सोचा नहीं था कि इतनी बड़ी इनकम आ सकती है, लेकिन due to RCM business sir आज लाखों रुपए महीने की इनकम लेता हूं। प्रेजेंट टाइम में रूबी जैसे लेवल पे हूं सर। टोटल इनकम से अगर कोई प्रभावित होता है तो इस RCM BUSINESS के माध्यम से मेरे परिवार में 2 करोड़ रुपए से ज्यादा की इनकम आ चुकी है। और मेरा जो नेक्स्ट टारगेट है, मेरा जो नेक्स्ट ड्रीम है, वो ऐसा स्टार रूबी यानी कोर टीम का हिस्सा बनना, यानी कोर टीम कोर लीडर बनना सा। पिछले 10 सालों में दोस्त इस बिजनेस ने प्यार दिया, पैसा दिया, दौलत दी, शोहरत दी, घूमने फिरने का मौका मिला। एक लाइन में मेरी बात को खत्म करूं तो पिछले 10 सालों में इस RCM BUSINESS ने, जी हां साथियों, पिछले 10 सालों में इस RCM BUSINESS ने मेरे जीवन को बदला है। अगले 40 मिनट की बातों को ध्यान से सुन लिया, कसम खुदा की जैसे मेरा जीवन बदला है वैसे आप लोगों का जीवन बदल सकता है। आइए साथियों, आज इस प्रोग्राम में जो नए साथी जुड़े हैं थोड़ा सा हम उनको बताना चाहेंगे। RCM BUSINESS में यदि आप कामयाब होना चाहते हैं तो कामयाब होने के लिए दोस्त मैं छोटे मोटे 4 काम करता हूं सर। आइए साथियों बात करेंगे सर वो 4 काम कौन से हैं। पहला काम इस बिजनेस के अंदर, आज आप डायरी के अंदर नोट करिए, दिल दिमाग में नोट करिए सर, और हूबहू बिना अपना दिमाग लगाए इन सारी चीजों पे काम करना शुरू करिए। कसम खुदा की अगर मैं कामयाब हो सकता हूं तो मेरे दोस्त आप भी कामयाब हो सकते हैं। इस बिजनेस के अंदर कामयाब होने के लिए पहला काम मेरे दोस्त आपको करना है खरीदना। जी हाँ साथियों, इसका मतलब ये है 100% RCM BUSINESS के प्रोडक्ट को यूज करना। और आज से 10 साल पहले मैंने किसी प्रोग्राम में सुना था, जो करता है अपने बीवी और बच्चों से प्यार वो कैसे करेगा RCM के प्रोडक्टों से इनकार। जी हाँ साथियों, अगर आप अपने परिवार से प्यार करते हो तो आपको 100% प्रोडक्ट RCM BUSINESS के यूज करने हैं, क्योंकि दोस्त इस कंपनी से जो इनकम आती है वो सामान के अंदर से आती है सब। तो पहला काम खरीदना।
We are the businessman. अगर हम बिजनेसमैन है तो मार्केट के किसी भी बिजनेसमैन को चेक करिए सर, बिजनेसमैन क्या कर रहा है सर। बिजनेसमैन आज की तारीख में कुछ ना कुछ बेच रहा है सर। तो दूसरा काम आपको क्या करना है सर, बेचना। पहला काम खरीदना, दूसरा काम बेचना। और बेचने के लिए सर आप अधिक से अधिक कितना भी बेचिए, आपको कोई रोकने वाला नहीं है। लेकिन जैसे एट कोर स्टेप के अंदर बताया गया है कि आपको मिनिमम पांच हजार पीवी की रिटेलिंग करनी चाहिए, यानी हर महीने आपको अपनी आईडी से आठ से लेकर दस हजार का सामान लोगों को रिटेल करना चाहिए, सेल करना चाहिए साहब। तो पहला काम हो गया सर खरीदना, दूसरा काम हो गया सर बेचना, और तीसरा काम क्या करना है सर, तीसरा काम, आज पूरी दुनिया के अंदर आप जितने भी कामयाब लोगों को देखेंगे ना सर, पूरी दुनिया के आप जितने भी अमीर लोगों को देखेंगे, रिच लोगों को देखेंगे, उनकी कामयाबी के पीछे एक सबसे बड़ा रीजन है, वो है सर उनका नेटवर्क। जी हाँ साथियों, आज की तारीख में बिना अपनी टीम बनाए, बिना अपना नेटवर्क बनाए, बिना लोगों को जोड़े आप इस इंडस्ट्री के अंदर, आप दुनिया के अंदर कामयाब हो ही नहीं सकते हैं। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो आपको नेटवर्क बनाना पड़ेगा, यानी टीम बनानी पड़ेगी। सो तीसरा काम आपको करना है सर जोड़ना। पहला काम खरीदना, दूसरा काम बेचना, तीसरा काम जोड़ना, और चौथा काम सर टारगेट लेके काम करना। जी हाँ साथियों, मेरी कामयाबी का चौथा राज, मैं टारगेट पे फोकस रहता हूं, हमेशा टारगेट लेके काम करता हूं। अपलाइन कोई टारगेट देना दे, डाउनलाइन कोई टारगेट देना दे, कंपनी कोई टारगेट देना दे, Roopram Riwaria हर महीने की एक तारीख को टारगेट लेके अपने घर से निकल जाता था, अपने आप को टारगेट देके घर से निकलता था, अपने आप से कमिटमेंट करता था, अपने आप से वादा करता था सर कि मेरे पिछले महीने का बिजनेस ये था, मेरा अगले महीने का बिजनेस इतना होना चाहिए। मेरी कामयाबी के ये चार राज है सर। पहला काम खरीदना, दूसरा काम बेचना, तीसरा काम जोड़ना, और चौथा काम टारगेट लेके काम करना। अगर आपने बिना अपना दिमाग लगाए अगले पांच से लेके दस साल अगर इन चार कामों को एज it is करना शुरू कर दिया, कसम खुदा की अगर मैं कामयाब हो सकता हूं तो आप लोगों के घर में भी कामयाबी आ सकती है। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं, आज की कार्रवाई को, आज के प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए हम आपको बताना चाहेंगे इस बिजनेस के अंदर कामयाबी में अगर आप इस बिजनेस के अंदर दो सौ परसेंट कामयाब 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 होना चाहते हो, सक्सेस होना चाहते हो, तो कामयाबी के अंदर सबसे बड़ा रोल किसका रहता है? आज हम आपको बताना चाहेंगे दोस्त, आपकी सौ परसेंट कामयाबी में, हेलो, आपकी सौ परसेंट कामयाबी में जो प्रोडक्ट का रोल है वो केवल मात्र पांच परसेंट ही है सर। बहुत सारे लोग पता क्या क्या सवाल करते हैं, सर कंपनी और क्या लेके आ रही है, सर कंपनी नया क्या लॉन्च कर रही है, सर एनिवर्सरी में क्या लॉन्च होने वाला है। सर आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे, ये RCM BUSINESS के अंदर उस वक्त भी लोगों ने टेक्निकल निकाले, उस वक्त भी लोग RCM BUSINESS में करोड़पति बने जब केवल मात्र एक प्रोडक्ट आया करता था। और इसके सबसे बड़े एग्जाम्पल हमारे आदरणीय अनुकरणीय श्रीमान मुकेश कोठारी सर, जो RCM BUSINESS में एक कपड़ा पहन के हिंदुस्तान के लोगों को ये प्रूफ करके दिखाते हैं कि कपड़ा पहनने से भी करोड़पति बना जा सकता है। हिंदुस्तान के पहले करोड़पति मिस्टर मुकेश कोठारी बने। तो साथियों हम बताना चाहेंगे, जब एक एक प्रोडक्ट के दम पे अगर करोड़पति बना जा सकता है तो दोस्त आज तो हमारे पास में छोटे बड़े 700 से ज्यादा प्रोडक्ट हैं। और आज हम आपको बताना चाहेंगे इस इंडस्ट्री के अंदर कामयाबी में प्रोडक्टों का जो रोल है वो दोस्त केवल मात्र पांच परसेंट का है। पिचानवे परसेंट रोल इस बिजनेस के अंदर जो रहता है वो हमारी सोच का रहता है, यानी हमारी थिंकिंग का रहता है। और किसी कामयाब इंसान ने क्या कहा है, पैर की मोच और छोटी सोच ये इंसान को मेरे दोस्त कभी आगे नहीं बढ़ने देती है। इस इंडस्ट्री के अंदर, इस दुनिया में अगर आप लोग टॉप लेवल पे जाना चाहते हो तो पिचानवे परसेंट आपकी थिंकिंग यानी आपकी सोच काम करती है। आइए साथियों आगे बढ़ते हैं, आइए साथियों आगे बढ़ते हैं। आज हम आपको बताना चाहेंगे जो सोच होती है ना सर वो दो तरह की होती है। हेलो, जो सो, जो थिंकिंग होती है ना सर वो दो तरह की होती है, एक होती है सर नेगेटिव, एक होती है सर पॉजिटिव। हेलो, दो तरह की सोच वाले लोग आपको मार्केट में मिलेंगे सर, एक नेगेटिव सोच वाले मिलेंगे, एक पॉजिटिव सोच वाले आपको मिलेंगे। और आज हम आपको बताना चाहेंगे अगर जिंदगी में कामयाब होना चाहते हो, अगर आप जीवन के अंदर किसी भी फील्ड में, मैं ये नहीं कहूंगा सर RCM BUSINESS सर, आप पढ़ाई करो, खेती करो, नौकरी करो, बिजनेस करो, राजनीति करो, दुनिया में कोई भी काम करिए सर, हेलो, अगर आप किसी भी फील्ड में बड़ी कामयाबी पे जाना चाहते हैं, आप पॉजिटिव सोच रख करके ही बड़ी कामयाबी पे जा सकते हैं। तो साथियों दो तरह की सोच होती है, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव। आइए साथियों हम आपको बताना चाहेंगे ये जो सोच है ना सर ये बनती कैसे है। जब मुझे ये पता लगा कि एक, एक नेगेटिव सोच वाले लोग होते हैं, एक पॉजिटिव सोच वाले लोग होते हैं, मैंने सर इसकी गहराई में जाना शुरू किया, मैंने सर के, मैंने सर इसके ऊपर स्टडी करना शुरू किया। और स्टडी करते करते मैं फ्लैशबैक में जब गया तो मुझे ये समझ में आया कि बचपन जो होता है ना सर, हेलो, बच्चा जब छोटा होता है ना सर, उस छोटे बच्चे की सोच ना तो नेगेटिव होती है ना पॉजिटिव होती है, यानी वो एकदम न्यूट्रल होता है सर। जैसे गाड़ी के अंदर एक गियर होता है सर न्यूट्रल, उस न्यूट्रल गियर के अंदर जब गाड़ी को खड़ा कर दिया जाता है ना तो वो गाड़ी आगे जाती है ना वो गाड़ी पीछे जाती है, यानी वो जहां पे है वो वहीं पे खड़ी रहती है। तो सर ठीक उसी तरीके से जो बच्चा होता है ना सर, उसकी जो सोच होती है वो न्यूट्रल हो जाती, न्यूट्रल हो रहती है। लेकिन वही बच्चा जब जवान होता है, हेलो, वही बच्चा जब बीस पच्चीस साल का होता है, उनमें से कुछ लोगों की सोच नेगेटिव हो जाती है, कुछ लोगों की सोच पॉजिटिव हो जाती है। तो सर मेरा एक सबसे बड़ा सवाल था अपने आप से, यार ये सोच बनती कहां से? हेलो, क्योंकि कोई भी इंसान जन्म से सोच लेके नहीं आता है सर, मां के पेट में कोई भी इंसान नेगेटिव या पॉजिटिव नहीं होता है सर। हेलो, हम आपको बताना चाहेंगे सर ये नेगेटिव और पॉजिटिव जो लोग हैं ना वो इसी दुनिया में आके बनते हैं सर। तो आइए सर हम आगे बढ़ते हैं, ये जो नेगेटिव और पॉजिटिव जो सोच हमारी बनती है वो बनती कैसे है? तो आइए सर आगे बढ़ते हैं सर। ये हमारी जो सोच है ना सर, हेलो, वो हमारे माहौल से बनती है सर। जी हाँ साथियों, आज आप इस बात को नोट करिए सर, आप हमारी जो सोच है ना सर वो हमारे माहौल से बनती है। अब आप अपने दिल पे हाथ रख के अपने आप से सवाल पूछिए सर, हेलो, आप अपने दिल पे हाथ रख के अपने आप से सवाल पूछिए सर, आप किस तरह के माहौल में रहते हैं? अच्छा, आज मार्केट के अंदर जो संख्या है वो किन लोगों की ज्यादा है, मैं आपसे पूछना चाहूंगा सर। आज नेगेटिव लोगों की संख्या ज्यादा है या पॉजिटिव लोगों की संख्या ज्यादा है? तो साथियों हम बताना चाहेंगे, चाहे आपका परिवार है, चाहे आपका समाज है, चाहे आपका शहर है, चाहे आपका देश है, हेलो, चाहे आपके दोस्त हैं, आप जिन लोगों के बीच में रहते हो ना सर, उनमें ज्यादा लोग आपको सर नेगेटिव सोच वाले मिलेंगे। और कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं सर उन नेगेटिव लोगों के बीच में रह रह करके वन टाइम सम टाइम हमारी सोच भी नेगेटिव होने लग जाती है। हम भी दुनिया की तरह नेगेटिव सोचना शुरू कर देते हैं। हमें भी ये लगने लग जाता है मैं कामयाब नहीं हो सकता, मैं आगे नहीं बढ़ सकता, मेरे को इनकम नहीं आ सकती, मैं RCM में रूबी स्टार नहीं बन सकता। हेलो, तो सर आज बाजार मार्केट के अंदर नेगेटिव लोगों की जो संख्या है वो ज्यादा रहती है। और आज हम आपको बताना चाहेंगे जो माहौल का जो असर है ना सर, वो किस तरह से काम करता है। हेलो, आज मैं आपको बताना चाहूंगा सर जो माहौल का असर है वो किस तरह से काम करता है। एक एक कहते मैंने मैंने किसी प्रोग्राम में सुना था रंजीत भाई कि एक नेगेटिव माहौल में, थोड़ा सा शब्दों पे गौर करना सर, एक नेगेटिव माहौल के अंदर अगर एक पॉजिटिव आदमी भी चला जाए ना सर, हेलो, एक नेगेटिव माहौल में अगर एक पॉजिटिव आदमी भी चला जाए, थोड़ी देर के बाद में वो अपने आप को नेगेटिव महसूस करना शुरू कर देगा, क्योंकि वो माहौल का असर उसके दिल दिमाग पे होना शुरू हो जाएगा। वहीं दूसरी तरफ अगर एक पॉजिटिव माहौल के अंदर, एक एनर्जी भरे माहौल के अंदर, एक ऊर्जा वाले माहौल के अंदर अगर एक नेगेटिव आदमी भी चला जाए ना सर, तो ऊर्जा वाले पॉजिटिव माहौल में जाने के बाद में एक नेगेटिव आदमी भी अपने आप को थोड़ी देर के बाद में पॉजिटिव महसूस करना शुरू कर देता है। यह माहौल का असर है, ये संगत का असर है सर। हेलो, ये माहौल और संगत का असर है सर। और आज हम आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे सर, आज इस RCM BUSINESS के अंदर आज आपको जितने भी बड़े बड़े लीडर दिखाई देते हैं, ये हमारी यूएस की CORE टीम है सर। ये, ये आज की तारीख में ये जितने भी लोगों की तस्वीर आपको दिखाई दे रही है, आपको क्या लगता है सर ये लोग किसी दूसरी दुनिया से आए हैं? नहीं सर। आपको क्या लगता है सर ये लोग एलियन है सर? नहीं सर, हमारे ही जैसे आम लोगों की भीड़ से निकल के इन्होंने अपनी लीडरशिप का परिचय दिया और आज ये लोग कंपनी की CORE टीम का हिस्सा है। और जिंदगी के असली नजारे मैं आपको बताना चाहूंगा सर, ना लीडरशिप में है, ना रॉयल्टी में है, ना टेक्निकल में है, ना एमराल्ड में है, ना स्टार एमराल्ड में है, ना रूबी में है। RCM BUSINESS के अंदर अगर असली नजारे लेना चाहते हो ना सर, CORE टीम के अंदर आइए सर। हेलो, और मैं आपको बताना चाहूंगा सर, अगर आप इस बिजनेस को ज्वाइन करके अगर स्टार रूबी से नीचे सोच रहे हो ना सर, जाती कर रहे हो मेरे भाई, गुनाह कर रहे हो सर। हेलो, गुनाह कर रहे हो सर, अपने आप पे गुनाह कर रहे हो, इस बिजनेस के ऊपर गुनाह कर रहे हो सर। अगर आप इस बिजनेस के अंदर ज्वाइन हो ना सर, आपका आपका प्राइम टारगेट स्टार रूबी बनके CORE टीम में शामिल होने का रहना चाहिए। और आज हम आपको बताना चाहेंगे, ये जितने भी लोग हैं, आप जैसे दिखने वाले, आप जैसे आ, आम लोगों की भीड़ से निकलने वाले, आज ये जितने भी बड़े बड़े लीडर आपको दिखाई देते हैं, चाहे वो महावीर सारन हो, चाहे वो विजय विरोधिया हो।
चाहे वो सचिन अग्रवाल हो, चाहे वो हमारे वो मेघवंशी साहब हो, चाहे मुकेश कोठारी हो, चाहे सुरेंद्र वत्स हो, आज हिंदुस्तान के जितने भी कोर लीडर बड़ी बड़ी पिन्नों पे बड़े बड़े लेवल पे आपको दिखाई दे रहे हैं। आज हम बताना चाहेंगे सर, हेलो, ये सारे के सारे लीडर सर एक माहौल की पैदावार है। आप लोगों की तरह इन्होंने RCM BUSINESS को ज्वाइन किया। आपको क्या लगता है सर, ये जितने भी लोग आज आपके सामने दिखाई दे रहे हैं, क्या ये एग्जाम दे के स्टार रूबी बने हैं? नहीं सर, ये मेहनत करके बने हैं सर, ये घिसके बने हैं सर। और ये सारे के सारे लीडर आज RCM BUSINESS के अंदर जो आपको दिखाई देते हैं, ये एक माहौल की पैदावार है। इन लोगों को माहौल मिला। और आज हम बताना चाहेंगे रंजीत सर, आज हम बताना चाहेंगे सत्यनारायण सर, आज हम बताना चाहेंगे हरपाल सर, आपकी टीम में भी कई जयनारायण KUKNA, आपकी टीम में भी कई महावीर सारन ज्वाइन करके बैठे हैं। बस अगर वो महावीर सारन नहीं बन पा रहे हैं तो इसलिए नहीं बन पा रहे हैं क्योंकि अब तक आप उनको उस माहौल में लेकर के नहीं गए हो साहब। हेलो, जैसे ही आप लोग उनको उस माहौल में लेकर के जाएंगे, वो लोग वो लोग लीडर बनने के लिए तैयार हैं सर, वो लोग कुछ बड़ा करने के लिए तैयार हैं सर। तो आज आपको जितने भी लीडर दिखाई देते हैं वो सब के सब एक माहौल की पैदावार है। और आज हम आपको बताना चाहेंगे RCM BUSINESS के अंदर नब्बे परसेंट सर जो है ना, ये बिजनेस जो नब्बे परसेंट जो है ना सर माहौल की वजह से चलता है। आज आप इस बात को अपने दिल दिमाग में उतार लीजिए। आप जो प्लान दिखा रहे हो, आप जो काउंसलिंग कर रहे हो, आप जो होम मीटिंग कर रहे हो, आप जो फोन कॉलिंग कर रहे हो, है ना, आप ए टू जेड आपको जो लग रहा है, मेरे शब्दों पे गौर करना सर, आपको जो लग रहा है कि इस बिजनेस को बढ़ाने के लिए आप जो कुछ भी कर रहे हो ना सर, मेरी नजर से सर, मेरे एंगल से वो केवल मात्र दस परसेंट है, क्योंकि नब्बे परसेंट ये जो बिजनेस है ना सर, वो माहौल की वजह से चलता है। आज आप इस बात को अपने दिमाग में उतारिए सर, नब्बे परसेंट ये RCM BUSINESS माहौल की वजह से चलता है। और इसका एक लाइव एग्जांपल मैं आपको बताना चाहूंगा। इस RCM BUSINESS के अवतार रहती दुनिया तक इनका नाम लिया जाएगा, नन अदर देन आदरणीय अनुकरणीय स्वर्गीय सतीश पंडित सर। एक बार हम चाहेंगे इस महान आत्मा के लिए जबरदस्त वाली ताली बजा दीजिए सर। सतीश पंडित क्या करते थे? You are ten percent, यानी इस बिजनेस के अंदर, हेलो, इस बिजनेस के अंदर आपकी कामयाबी का जो रोल है ना सर, आपका जो रोल है ना सर, वो केवल मात्र दस परसेंट है। इस बिजनेस के अंदर नब्बे परसेंट कामयाबी माहौल के वजह से आती है। हेलो, इस बिजनेस के अंदर कामयाबी सर माहौल की वजह से आती है। और आज हम आपको बता, आज आपको बताना चाहेंगे स्वर्गीय सतीश पंडित साहब का एक बहुत ही शानदार सेमिनार, एक बहुत ही शानदार सेमिनार, एक बहुत ही शानदार कैसेट है, जिस कैसेट का नाम है you are ten percent. इस कैसेट को सुनने के बाद में आपको समझ में आएगा कि वास्तव में आपकी कामयाबी में आपका जो रोल है वो केवल दस परसेंट का है, नब्बे परसेंट इस बिजनेस के अंदर कामयाबी में जो रोल है वो केवल मात्र दोस्त माहौल का है। तो आपको अगर मौका मिले तो सर आप सतीश पंडित सर की इस कैसेट को सुनिए। और आज हम आपको बताना चाहेंगे सर, हेलो, आज हम आपको बताना चाहेंगे एकदम भी प्रैक्टिकल सर, RCM BUSINESS को आप ज्वाइन करते हो सर, देखिए अच्छा इस बिजनेस को कौन कौन लोग ज्वाइन करते हैं सर? आज हमारे बीच में बहुत सारे स्टूडेंट होंगे सर, आज हमारे बीच में बहुत सारी महिलाएं होंगी सर, आज हमारे बहुत हमारे बीच में बहुत सारे नौकरी वाले, बहुत सारे किसान हैं, बहुत सारे मजदूर लोग होंगे सर। अलग अलग फील्ड से निकल के अलग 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 एरिया के लोग, अलग अलग जाति धर्म के लोग, अलग अलग एजुकेशन लेने वाले लोग इस बिजनेस में हमारे साथ में ज्वाइन करते हैं सर। हम आपको बताना चाहेंगे, हम आपको बताना चाहेंगे सर, कोई फर्क नहीं पड़ता है सर आपको RCM BUSINESS की ए बी सी डी, यानी आपको RCM BUSINESS में आज कुछ भी नहीं आता है सर। इस बिजनेस की ए बी सी डी भी आपको आए या नहीं आए, लेकिन अगर आपने लोगों को यानी अपनी टीम को अगर माहौल में लाना सीख लिया, हेलो मेरे शब्दों पे गौर करना सर, अगर आपने अपनी टीम को, अगर आपने अपने जानकार लोगों को अगर माहौल में लाना सीख लिया साहब, दुनिया की कोई भी ताकत आपको डायमंड पिन पे जाने से रोक नहीं पाएगी। और RCM BUSINESS के अंदर डायमंड की वो पिन है सर जिस पे जाने के बाद में एक महीने की इनकम 25 लाख रुपए से शुरू होती है। हेलो, यानी जैसे वो गाड़ियों के अंदर होता है ना सर, इसका गाड़ी का ये बेस मॉडल इतने रुपए का है। सो हम बताना चाहेंगे सर, डायमंड की जो बेसिक इनकम होती है ना सर, वो 25 लाख रुपए महीने की होती है। और एक बार आंख बंद करके एक बार इमेजिन करके देखिए, ये डायमंड की सीना पिन आपके सीने पे लगी है, एक एक महीने की इनकम 25 लाख रुपए आपके बैंक अकाउंट में हर महीने की 7 तारीख को आ जाती है। वो दिन, वो पल, वो लम्हा, वो घड़ी, वो नजारे, वो लाइफस्टाइल कैसी होने वाली है जब आपके सीने पे डायमंड की पिन लगी होगी 25 लाख रुपए महीने की, आप लोग इस बिजनेस के माध्यम से इनकम ले रहे होंगे। तो साहब हम बताना चाहेंगे RCM BUSINESS में एबीसीडी आपको आए नहीं आए, लेकिन अगर आपने लोगों को माहौल में लाना सीख लिया तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको RCM BUSINESS में टॉप लेवल पे जाने से रोक नहीं पाएगी। अब साथियों आगे बढ़ते हैं। अब हम आपको बताना चाहेंगे RCM BUSINESS के अंदर सर जो माहौल है ना सर, वो 5 चीजों से बनता है। हेलो, RCM BUSINESS के अंदर जो माहौल है सर वो 5 चीजों से बनता है। और आज मैं आपको इन पांचों चीजों के बारे में वन बाय वन बताने वाला हूं। मैं उम्मीद करता हूं सर आज है आप इस पूरी मीटिंग को ध्यान से सुनेंगे। मैं उम्मीद कर रहा हूं सर आप इन सारी चीजों को डायरी में नोट करेंगे और मैं उम्मीद करूंगा कि आप इन सारी चीजों को आज के बाद अपने जीवन में लागू करेंगे, क्योंकि साहब कामयाबी ना सुनने से आती है ना लिखने से आती है, कामयाबी सुनी और लिखी गई बात को अपने जीवन में लागू करने से आती है। मैं उम्मीद कर रहा हूं सर आज इन बताई गई बातों को आप अपने जीवन में लागू करेंगे। तो चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं। RCM BUSINESS में कौन सी ऐसी 5 चीजें हैं जिनकी वजह से RCM BUSINESS के अंदर माहौल बनता है, मोमेंटम क्रिएट होता है और यह बिजनेस केवल मात्र मोमेंटम से चलेगा। हेलो, यह बिजनेस केवल मात्र माहौल से चलेगा। सबसे पहले नंबर पे जिस चीज से माहौल बनता है वो है सर मीटिंग, यानी कि होम मीटिंग। किसी भी इंसान को जब आप ज्वाइन कराते हो सर, आप उसके घर पे होम मीटिंग को कंडक्ट करिए सर। जैसे आप इस छोटी सी मीटिंग की फोटो देख रहे हैं सर, हमारी रुद्रपुर टीम की हमारी एक महिला लीडर जिन्हें हम सिंघम लेडी कहते हैं सर, डॉक्टर उषा नरेंद्र जैन। अभी देखिए सर, वो एक होम मीटिंग ले रही है सर। तो हम आपको बताना चाहेंगे नंबर वन, इस बिजनेस के अंदर जो पहला माहौल बनता है वो होम मीटिंग के माध्यम से बनता है। और मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, स्वर्गीय सतीश पंडित साहब 2005 में दुनिया से चले गए थे, लेकिन वो एक बात हमें कह के गए थे, इस बिजनेस के अंदर तेज गति से, जी हाँ साथियों, आप इसके नीचे नोट करिए, अगर आप इस बिजनेस के अंदर तेज गति से आगे बढ़ना चाहते हो तो उसका एकमात्र फार्मूला है और उसका नाम है home meeting, home meeting and home meeting. आप दबा के होम मीटिंग करना शुरू करिए सर, तो इस बिजनेस के अंदर माहौल बनाने के लिए जो पहली चीज काम करती है वो है सर मीटिंग। इस बिजनेस के अंदर माहौल बनाने के लिए जो अगली चीज काम करती है वो है सर सेमिनार। हेलो, इस बिजनेस के अंदर दूसरे नंबर पे जो माहौल बनता है वो बनता है सर सेमिनार से। तो जब भी आपको मौका मिले, जब भी आपके अगल बगल में अगर कोई भी सेमिनार हो रहा है सर, आप उसकी दिल से तैयारी करें सर, आप उसकी बड़ी तैयारी करें सर, आप उसकी युद्ध स्तर पे तैयारी करें सर। हेलो, सो दूसरे नंबर पे जो माहौल बनता है सर वो सेमिनारों से बनता है। और जैसा मैंने आपको शुरू में बताया, आज RCM BUSINESS के अंदर जितने भी बड़े बड़े लीडर है ना सर, वो सारे के सारे इन माहौल की पैदावार है, इन सेमिनारों की पैदावार है। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में RCM BUSINESS के अंदर जो तीसरे नंबर का माहौल बनता है वो बनता है सर इवेंट प्रोग्राम से। और इवेंट कौन सा होता है सर? जो साल में एक प्रोग्राम होता है, जैसे लाइक that RCM business की एनिवर्सरी, हेलो, जैसे भीलवाड़ा में होने वाला विजय दिवस, लाइक that anniversary. और हम आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे सर, 27 नवंबर, नोट करिए सर, अभी अक्टूबर चल रहा है सर, अगले महीने की 27 नवंबर को दिल्ली के इंदिरा गांधी स्टेडियम में RCM BUSINESS अपनी 23वीं एनिवर्सरी मनाने जा रहा है। इंदिरा गांधी स्टेडियम के अंदर हिंदुस्तान आपको एक जगह देखने को मिलेगा। उस टाइम जो एनर्जी होगी, उस वक्त जो माहौल होगा, उस वक्त जो मंजर होगा, और उस वक्त आपके अंदर जो पॉजिटिव वाइब्रेशन जाने वाली है, जो आपको अगले एक साल काम करने की एनर्जी दे सकती है, अगले एक साल की आपके अंदर जो ऊर्जा भर सकती है, तो आप दोस्त इस तरह के इवेंट प्रोग्राम को कभी भी मिस मत करिए। मेरी कामयाबी का राज है, मैंने पिछले 10 सालों में, जी हाँ साथियों सर, मैंने पिछले 10 सालों में आज तक RCM BUSINESS की एक भी एनिवर्सरी को मिस नहीं किया है। लेकिन हमारे बहुत सारे लीडरशिप अचीवर, हमारे बहुत सारे वाइटल अचीवर, बहुत सारे technical achiever anniversary event programme को मिस करते हैं। उन्हें यह लगता है कि एनिवर्सरी में जाके क्या होगा, उन्हें यह लगता है दिल्ली कौन जाए, उन्हें यह लगता है 500 रुपए की टिकट कौन लगाए। अरे सर, अगर आप इस बिजनेस के अंदर बड़ी कामयाबी पे जाना चाहते हैं ना सर, आप इस तरह के इवेंट प्रोग्राम में आइए, अपनी पूरी टीम को लेके आइए, क्योंकि जो एनी इवेंट में आपको मिल सकता है वो, वो किसी और चीज से आपको नहीं मिल सकता है। और RCM BUSINESS में इनमें से हर चीज का अपना एक वैल्यू है, इनमें से हर चीज के अंदर अपने आप में एक बात है। तो अगला आइए सर आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में चौथा जो माहौल बनता है सर वो ट्रेनिंग यानी एलडीपी प्रोग्राम से, leadership development programme, distributor training workshop programme, जो चौथे नंबर का RCM BUSINESS में माहौल बनता है वो ट्रेनिंग प्रोग्राम से बनता है। मैं मैं आपको बताना चाहूंगा, मैंने किसी प्रोग्राम के अंदर ये सुना था, मैं आज की तारीख में लोगों को बताता हूं, लोग ज्वाइन करते हैं प्लान देखकर। आप मेरे शब्दों को नोट करना सर, लोग ज्वाइन करते हैं प्लान देखकर, लोग डिसीजन लेते हैं माहौल देखकर, लोग लीडर बनते हैं ट्रेनिंग देखकर। यानी अगर आप अपनी टीम के लोगों को लीडर बनाना चाहते हो, अभी जय सर ने कुछ दिन पहले, अभी जय सर ने दो तीन दिन पहले एक एक्टिव लीडर के नाकामयाब होने के जो सात सात पॉइंट बताए थे, उसमें सातवां पॉइंट उन्होंने बताया था डुप्लीकेशन। यानी इस बिजनेस के अंदर अगर आप लोग अपने जैसे डुप्लीकेट अपनी टीम में तैयार नहीं कर रहे हो, है ना, अपने जैसे डुप्लीकेट अगर टीम में तैयार नहीं कर रहे हो, अगर आपका बिजनेस केवल आपके चलने से, अगर आपके दौड़ लगाने से बढ़ रहा है, इसका मतलब यह है सर आप नेटवर्क मार्केटिंग को नेटवर्क मार्केटिंग के तरीके से नहीं, बल्कि आप नेटवर्क मार्केटिंग को एक ट्रेडिशनल बिजनेस के तरीके से कर रहे हो। आज आप चल रहे हो, आपका बिजनेस आ रहा है। हेलो, जिस दिन आप बंद कर दोगे उस दिन आपका बिजनेस बंद हो जाएगा। अगर आप चाहते हो, जैसे आज Rajaram Saran sir RCM business के लाइफ के असली नजारे, अगर जिंदगी के असली नजारे RCM BUSINESS में आज की तारीख में कोई लेता है तो आदरणीय राजाराम सारण सर को देखिए सर, कभी दुबई में होते हैं, कभी स्विट्जरलैंड में होते हैं। हेलो, सबसे ज्यादा RCM BUSINESS में वो आनंद लेते हैं। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे, राजाराम सारण सर ने इस चीज पे सबसे ज्यादा काम किया। उन्होंने अपनी टीम के अंदर लीडर तैयार किए और लीडर जो है ना सर वो केवल मात्र ट्रेनिंग और एलडीपी से तैयार हो सकते हैं। तो आप चौथे नंबर पे सर जब भी मौका मिले आप ट्रेनिंग और एलडीपी प्रोग्राम बड़ी तैयारी करें सर। तो चौथे नंबर का माहौल RCM BUSINESS के अंदर ट्रेनिंग से बनता है। आइए साथियों आगे बढ़ते हैं। पांचवें नंबर का माहौल जो RCM BUSINESS में बनता है वो भीलवाड़ा एकेडमी से बनता है। हेलो, पांचवें नंबर का जो माहौल बनता है सर वो भीलवाड़ा एकेडमी से बनता है। और आज मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, एकेडमी की जगह इवेंट नहीं ले सकता, इवेंट की जगह सेमिनार नहीं ले सकता, सेमिनार की जगह होम मीटिंग नहीं ले सकता और होम मीटिंग की जगह एकेडमी नहीं ले सकता। यानी ये जो पांच चीजें हैं ना सर, इन पांचों चीजों की आपकी आपके बॉडी को जरूरत है, RCM BUSINESS में आपकी कामयाबी को जरूरत है। जैसे लाइक that हम आपको बताना चाहेंगे, अगर आप न्यूट्री चार्ज को अगर थोड़ा सा यहाँ पे समझें, अगर आंखों को ठीक रखना चाहते हो आपको न्यूट्री चार्ज व्यू खाना पड़ेगा। अगर आप घुटनों के दर्द से बचना चाहते हो न्यूट्री चार्ज बीजे खाना पड़ेगा। अगर आप वायरल बुखार से बचना चाहते हो आपको न्यूट्री चार्ज एस फाइव खाना पड़ेगा। यानी न्यूट्री चार्ज का हर प्रोडक्ट है, हेलो, न्यूट्री चार्ज का जो हर प्रोडक्ट है वो अपने आप में यूनिक है, है ना, अपने आप में वो अद्भुत है, अलग है। सो हम बताना चाहेंगे ये जो पांच चीजों से जो मैंने आपको माहौल बनना बताया, इन पांचों चीजों की अपने अपने लेवल पे।
और अपनी अपनी जगह पे अपनी एक वैल्यू है, अपनी एक अपनी इनकी एक वो कहते हैं ना भी एक अहमियत है सर। और हम बताना चाहेंगे जो पांचवें नंबर का जो माहौल बनता है वो भीलवाड़ा एकेडमी से बनता है। और आज हम आपको बताना चाहेंगे, आज हम आप लोगों के लिए एक ब्लास्टिंग न्यूज लेके आए हैं, लेकिन हम आपसे पहले पूछना चाहेंगे, क्या उस न्यूज को लेने के लिए आप एक्साइटेड हैं? Are you excited? Hello. और अगर आप लोग एक्साइटेड हैं सर तो आगे बढ़ते हैं सर। अगर आप लोग उस न्यूज को सुनने के लिए अगर एक्साइटेड हैं तो आगे बढ़ते हैं सर। और वो न्यूज आप लोगों के लिए क्या है, लेकिन उस न्यूज को देने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे, परिवर्तन इस संसार का नियम। जी हाँ साथियों, आप आज आप डायरी में नोट करिए सर, परिवर्तन इस संसार का नियम है। और हम बताना चाहेंगे, नीचे मैंने एक लाइन लिखी है, या बदलो या निकलो। हेलो, या तो RCM BUSINESS में आप बदलो या फिर आप इस बिजनेस से बाहर निकलो। अब जिंदगी आपकी है, डिसीजन आपका है, करना क्या चाहते हो आप इस, इस बिजनेस के माध्यम से, बदलना चाहते हो या इस बिजनेस से बाहर निकलना चाहते हो। और आज हम आपको बताना चाहेंगे, महावीर सर एक बहुत अच्छी चीज कहते हैं, महावीर सर एक बहुत अच्छी चीज कहते हैं, दुनिया में सर तीन तरह के लोग होते हैं। एक वो जो वक्त बदलने के बाद बदलते हैं। आज आप इन शब्दों को नोट करना सर, डायरी में उतारिए सर। एक वो लोग सर जिन्हें गरीब कहा जाता है। अब वो गरीब क्यों रहते हैं सर? क्योंकि गरीब आदमी जो है ना सर, वो वक्त बदलने के बाद बदलता है। हेलो, नंबर दो होते हैं सर मिडिल मैन, यानी बीच वाले, ना ऊपर वाले ना नीचे वाले, एकदम घड़ी के पेंडुलम की तरह लटकते रहते हैं सर। हेलो, मिडिल मैन कौन होते हैं सर? मिडिल मैन वो बनते हैं जो वक्त बदलने के साथ बदलते हैं। और तीसरे वो होते हैं सर जिन्हें अमीर कहा जाता है, कामयाब कहा जाता है, जिन्हें रिच कहा जाता है। हेलो, जिन्हें अमीर, कामयाब और रिच कहा जाता है, जो जिंदगी के असली नजारे लेते हैं। अमीर वो बनता है जो वक्त बदलने से पहले बदलता है। मैंने आपको तीन चीजें यहां पे बताई सर। जो वक्त बदलने के बाद बदलता है वो गरीब कहलाता है, जो वक्त बदलने के साथ बदलता है वो मिडिल मैन कहलाता है, और जो वक्त बदलने से पहले बदलता है वो हमेशा अमीर कहलाता है। अगर आप अपने जीवन में अमीर बनना चाहते हो, हेलो, अगर जिंदगी के नजारे लेना चाहते हो, तो मेरे दोस्त आपको परिवर्तन के नियम को समझना पड़ेगा। और परिवर्तन इस संसार का नियम है। हेलो, परिवर्तन इस संसार का नियम है। और वो ब्लास्टिंग न्यूज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं। चलो भीलवाड़ा परिवर्तन एकेडमी। हेलो, चलो भीलवाड़ा परिवर्तन एकेडमी, यानी आने वाली 27 और 28 जनवरी 2024, 2024 सर हम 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 कामयाबी की एक नई शुरुआत करने वाले हैं, कामयाबी का एक नया आगाज करने वाले हैं। जनवरी 2024 की शुरुआत हम भीलवाड़ा की परिवर्तन एकेडमी से करने वाले हैं। एक ऐसी एकेडमी जो आपके जीवन को 180 डिग्री के एंगल से बदल सकती है, एक ऐसी एकेडमी जो आपको जीरो से हीरो बना सकती है। आइए साथियों आगे बढ़ेंगे। परिवर्तन एकेडमी, इसका नाम कैसे रखा गया, क्या है ये परिवर्तन एकेडमी? चलिए साथियों मैं आपको इसके कुछ पॉइंट्स बताने वाला हूं। क्या है ये परिवर्तन एकेडमी? तो साथियों हम बताना चाहेंगे, परिवर्तन एकेडमी जो RCM BUSINESS के हेड ऑफिस चित्तौड़गढ़ रोड पे बने हुए RCM वर्ल्ड में मनाई जाएगी, जिसकी डेट है आने वाली 27 और 28 जनवरी। तो साथियों, सबसे पहले हम बताना चाहेंगे क्या है ये परिवर्तन एकेडमी। अच्छा, पुलिस डिपार्टमेंट में आपने दो पद पद के बारे में सुना होगा, आईएएस और आईपीएस। हेलो सर जी, आईएएस और आईपीएस एक ऐसा ऐसा लेवल होता है सर, ऐसा पद होता है सर, जिसको प्रधानमंत्री भी बर्खास्त नहीं कर सकता है, जिसको प्रधानमंत्री भी टर्मिनेट नहीं कर सकता है। हेलो, ऐसा लेवल सर जिसके सामने प्रधानमंत्री को भी खड़े होना पड़ता है, ऐसी पावर आईएएस और आईपीएस के पास में होती है। और हम आपको बताना चाहेंगे ये आईएएस और आईपीएस किसी मामूली ट्रेनिंग सेंटर में नहीं बनते हैं, बल्कि आईएएस और आईपीएस हमेशा एकेडमी में बनते हैं। जैसे एकेडमी से आईएएस तैयार होते हैं, वैसे हमारे वाली एकेडमी से स्टार, रूबी और डायमंड की पिन्ने निकलती है। यानी एक आम आदमी उस एकेडमी से स्टार, रूबी और डायमंड बनता है। कितने लोग ये चाहते हैं सर, कितने लोग ये चाहते हैं कि आपके सीने पे, आपके सीने पे सर ये स्टार, रूबी और डायमंड जैसी पिन लगे। तो हम आपको बताना चाहेंगे इस स्टार, रूबी और डायमंड की पिन जो है ना सर, ये भीलवाड़ा जाने से मिलने वाली है, ये भीलवाड़ा मत्था टेकने से मिलने वाली है, ये भीलवाड़ा फेरी लगाने से मिलने वाली है। तो हम आपको बताना चाहेंगे, हम आपको बताना चाहेंगे सर, अगर आप इस बिजनेस के अंदर स्टार, रूबी और डायमंड जाना चाहते हैं तो इस परिवर्तन एकेडमी में आपको आना पड़ेगा। अब आइए सर आगे बढ़ते हैं। एक ऐसी एकेडमी सर, हेलो, एक ऐसी एकेडमी सर जिसमें जाएगा, जिसमें जाएगा एक निराशावादी आदमी, लेकिन उससे निकल के आएगा एक आशावादी आदमी। एक, एक जिसमें जाएगा एक नेगेटिव सोच वाला आदमी, लेकिन वहां से आएगा एक पॉजिटिव सोच वाला आदमी। उसमें जाएगा एक कमजोर इंसान, लेकिन वहां से निकल के आएगा एक टाइगर यानी एक ताकतवर इंसान सा। जिस एकेडमी में जाएगा एक आम इंसान, लेकिन वहां से निकल के आएगा एक खास इंसान। अरे जिस एकेडमी के अंदर जाएगा एक नाकामयाब इंसान है, जिसे अपने लोग पहचानने के लिए तैयार नहीं है। हेलो, जिस पे नाकामयाबी का ठप्पा लगा हुआ है, जिस जिस इंसान को लोग ये कहे हम देखेंगे जब तेरी कामयाबी आएगी। हेलो, हम देखेंगे जब तेरी कामयाबी आएगी। हम बताना चाहेंगे सर, उस एकेडमी के अंदर जाएगा वो नाकामयाब इंसान, लेकिन वहां से आएगा एक कामयाब इंसान। एक ऐसी एकेडमी सर जो बिना चीर फाड़ किए, हम बताना चाहेंगे सर, बिना चीर फाड़ किए आपका, बिना चीर फाड़ किए आपके माइंड का ऐसा ऑपरेशन किया जाएगा उस एकेडमी के बाद में आपकी दिल आत्मा बोलेगी yes I can do it, मैं जीतने के लिए पैदा हुआ हूं और मैं आज के बाद कुछ करके दिखाऊंगा।
यानी ऐसी एकेडमी सर जिसके अंदर जाने के बाद में आपके अंदर का वो छुपा हुआ महामानव जागेगा। हेलो, और कसम खुदा की, अगर वो महामानव जाग जाए, दुनिया की कोई ताकत आपको कामयाब होने से रोक नहीं पाएगी। तो एक ऐसी एकेडमी जिसमें जाने से आपको ये सारे फायदे मिलने वाले हैं। आइए साथियों आगे बढ़ते हैं। क्या मिलेगा इस परिवर्तन एकेडमी से? लोग हमसे सवाल पूछते हैं सर, लोगों को उसका जवाब देना नहीं आता है। क्या मिलेगा परिवर्तन एकेडमी से? हम बताना चाहेंगे तोगावा सर, इस एकेडमी से दो दिन और एक रात कंपनी के हेड ऑफिस जो दस हजार करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया, हेलो, जो दस हजार करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया, जहां पे जाने के बाद में एक फीलिंग अलग तरह की आती है। उस, उस दस हजार करोड़ की उस कंपनी में आपको दो दिन यानी टू नाइट, टू डेज और वन नाइट रुकने का मौका, बीस लाख स्क्वायर फुट। इससे पहले हम लोगों को सत्रह लाख स्क्वायर फुट बताते थे, लेकिन अब कंपनी ने अब कंपनी ने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को अलग से बना दिया। इस बार जो लोग विजय दिवस में गए थे उस अलग से बने हुए उस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट में जाके आए थे, जहां पे अब हमारी हेल्थ गार्ड की लैब लग चुकी है, जहां पे हमारे बहुत सारे प्रोडक्ट बनने शुरू हो चुके हैं। अब उस एरिया को मिला दिया जाए तो रंजीत सर बीस लाख स्क्वायर फुट में फैला हुआ RCM वर्ल्ड अपनी आंखों से देखने का मौका, अरे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट देखने का मौका, प्रोडक्ट्स को अपनी आंखों से बनता हुआ देखने का मौका। हेलो, अरे मार्केट में क्या होता है, एक चप्पल बनाने वाली फैक्ट्री होती है, उसमें भी अंदर जाने की इजाजत नहीं मिलती है, लेकिन हल्दी मिर्ची देखने का मौका केवल मात्र दुनिया में आपको कोई दे सकता है। One and only RCM business आपको मौका दे सकता है ऐसा। हेलो, इसके अलावा युग पुरुष, इसके अलावा एक महापुरुष जो दुनिया में बड़े कम पैदा होते हैं। मैंने आज तक मेरे दोस्त भगवान को नहीं देखा, लेकिन टीसी सर को देखने के बाद मुझे यह लगा अगर भगवान भी होता होगा तो टीसी छाबड़ा सर जैसा ही होता होगा। ऐसे महापुरुष, ऐसे युग पुरुष टीसी सर से मिलने का मौका। इसके अलावा सर हिंदुस्तान के बड़े बड़े दिग्गज लीडर से मिलने का मौका। जी हां साथियों, हिंदुस्तान के बड़े बड़े दिग्गज लीडर से मिलने का मौका, अरे कामयाबी का जश्न मनाने का मौका। अरे आज तक आपने अपना जन्मदिन चंद लोगों में मनाया होगा, आज तक शादी की सालगिरह चंद लोगों में मनाई होगी, आज तक बच्चे का बर्थडे चंद लोगों में मनाया होगा। हम आपकी कामयाबी का जश्न हिंदुस्तान के सबसे बड़ी स्टेज पे मनाना चाहते हैं, जहां पे टीसी छाबड़ा सर आपके बीच में होंगे, हिंदुस्तान के तमाम लोग आपके सामने होंगे। हम मेरे दोस्त आपकी कामयाबी का जश्न हिंदुस्तान के सामने मनाना चाहते हैं। इसके अलावा मेरे दोस्त बहुत कुछ सीखने का मौका RCM BUSINESS में। आदरणीय महावीर सर एक बात बहुत अच्छी बात कहते हैं, जो सीखेगा वो जीतेगा। जय सर हमेशा कहते हैं, सीखना शुरू जीतना शुरू, सीखना बंद जीतना बंद। बहुत कुछ सीखने का मौका। हेलो, अपने अंद, अपने अंदर के उस महामानव को जगाने का मौका, अपनी अपलाइन की नजरों में आने का मौका, और सबसे बड़ी बात क्या है सर, कंपनी की नजरों में आने का मौका। Hello, direct TC Chhabra sir की नजरों में आने का मौका, डायरेक्ट कंपनी की नजरों में आने का मौका, ये सब इस परिवर्तन एकेडमी से आपको मिलेगा। हेलो, ये सब मेरे दोस्त इस परिवर्तन एकेडमी से मिलेगा। आइए साथियों आगे बढ़ते हैं, आइए साथियों आगे बढ़ते हैं। कौन जा सकता है इस परिवर्तन एकेडमी में? नंबर वन, जो अपनी लीडरशिप का परिचय देगा। नंबर वन सर, इस एकेडमी में वो जा सकता है जो अपनी लीडरशिप का परिचय देगा। नंबर दो सर, नंबर दो सर, जो अपने टारगेट को हिट करेगा। और दोस्त आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे, आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे, नंबर वन जो अपनी लीडरशिप का परिचय देगा, नंबर दो जो अपने टारगेट को हिट करेगा। और आइए साथियों आज हम बताना चाहेंगे, आज हम आपको बताना चाहेंगे टारगेट क्या रहेगा, इस एकेडमी के अंदर एंट्री किसे मिलेगी। जैसे कि आप सब लगभग सभी लोग जानते हो, entry only diamond club. Hello, क्योंकि दोस्त ये ये एकेडमी जय सर के हेड पे होने जा रही है। आज जय सर की टीम में मेरे जैसे आप जैसे पांच लाख से ज्यादा लोग जुड़े हैं, लेकिन मेरे दोस्त भीलवाड़ा ठहरने की व्यवस्था मात्र बारह सौ से लेके पंद्रह सौ लोगों की है। कम से कम बारह सौ, ज्यादा से ज्यादा पंद्रह सौ। अब पांच लाख लोगों में हमने पंद्रह सौ लोगों को सिलेक्ट करना है। पांच लाख लोगों में हमें लंबी रेस के घोड़ों पे दाव लगाना है। कैसे पता चलेगा आप लंबी रेस के घोड़े हो? कैसे पता चलेगा आप जिंदगी में कुछ करना चाहते हो? पता तब चलेगा जब आप इस टारगेट को हिट करेंगे। तो एंट्री लेने के लिए आप ओनली डायमंड क्लब अचीवर्स।